एलडीसी भर्ती 2018 के अंदर निकाली गई भर्तियों की अगर बात करें तो मैं बात करने वाला हूं tsp जनरल बैकलॉग के एक पदों के जोड़ने की मांग यहां पे की गई है अभ्यर्थियों के द्वारा। और अभ्यर्थियों का ये आरोप लगाया जा रहा है कि जो दो, 2013 के अंदर rpsc के द्वारा एलडीसी भर्ती निकाली गई थी तो वहाँ पे इनके एक पद जो हैं कुल, हालांकि कुल यहाँ पे 302 निकाले गए थे लेकिन 117 भर लिए गए थे, तो एक पद जो है बैकलॉग के रूप में बचे थे, वो बैकलॉग के वापस से अधीनस्थ बोर्ड की यानी 2018 के अंदर एलडीसी भर्ती निकाली गई थी उसमें जोड़ा जाए और उनको भी एक सुनहरे अवसर का मौका यहाँ पे दी जाए और राजकीय सेवा में उनको भी जाने का यहाँ पे मौका मिल सकेगा। तो अपन डिस्कस को स्टार्ट करते हैं। मैं दीपक कारगवाल एक बार फिर आपके सामने लेके आया हूँ। अगर अभी तक आप लोग नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए अपन पूरे मामले को समझते हैं वन बाय वन और किस प्रकार से अभ्यर्थियों की यहाँ पे मांग है उन tsp एरियाज़ के एक पदों को जोड़ने की। मैं बात कर रहा हूँ tsp जनरल एरियाज़ के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में पूरी गणित को समझते हैं। तो जिस प्रकार से आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, एक बड़े मुद्दे की तरफ आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। बात करें एलडीसी भर्ती 2018 और 13, तो इन भर्तियों के अंदर जो रिक्त पद यहाँ पे थे, यानी कि मैं बात करूँ बैकलॉग की, तो यहाँ पे बात करेंगे जो आपके सामने मेन स्क्रीन पे आपको दिख रहा है एक रिक्त पदों को जोड़ने की मांग यहाँ पे अभ्यर्थियों द्वारा की जा रही है। हालांकि इन पदों की मैं बात करूँ तो ये भर्ती 2013 वाली है जो rpsc के द्वारा निकाली गई थी और ldc नाम करके पद का नाम था। तो चलिए अपन देखते हैं इस स्लाइड्स में क्षेत्र के अभ्यर्थियों की ओर से मुख्यमंत्री जी को यहाँ पे प्रेषित पत्र यहाँ पे यानी ज्ञापन दिया गया है और कहा गया है कि एलडीसी 2013 भर्ती के अंदर जो tsp के जो जनरल पद थे उनको यहाँ पे जोड़ा जाए और एक पद की अगर बात करें तो ये बैकलॉग वैकेंसी के बचे हुए थे। जो बात कर रहा हूँ मैं 2013 ldc जो rpsc के द्वारा निकाला गया था। हालांकि जो पद यहाँ पे निकाले गए थे पूर्ण, उनके अंदर कुछ पद यहाँ पे भर भी लिए गए हैं, लेकिन कुछ पद यहाँ पे यानी एक पद की अगर बात करूँ तो ये रिक्त अभी तक यहाँ पे बताए जा रहे हैं। और अभ्यर्थियों को कहना है कि ये पद जो हैं अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा निकाली गई एलडीसी भर्ती 2018 के अंदर जोड़कर उनको भी यहाँ पे नियुक्ति दी जाए और उनके भी यहाँ पे जो पूरी प्रणाली जो है बैकलॉग भर्तियों की वो सेम तरीके से यहाँ पे की जाए जिस प्रकार से एससी एसटी जनरल की यहाँ पे की गई थी। उसके बाद में उन्होंने कहा कि 50 से अधिक अभ्यर्थी गत गत माह ट्विटर मेल या डिफरेंट माध्यम से ज्ञापन या फिर ट्विटर माध्यम से अभियान इन्होंने चलाया अपने लेवल पे। उसके बाद में एलडीसी भर्ती 2018 में सलूम्बर क्षेत्र के अभ्यर्थियों का ये भी कहना है कि वो एक पद जो है वो दो हज़ार अठारह के अंदर निकली अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा एलडीसी भर्ती में जुड़वाने की मांग यहाँ पे कर रहे हैं। और सलूम्बर विधायक की बात करें तो अमृत लाल मीणा जी के द्वारा यहाँ पे पार्टियों के एकल दर्जन यानी बारह से अधिक जो विधायक जो हैं वो यहाँ पे मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन भी दे चुके हैं, फैक्स भी कर चुके हैं, या फिर विभिन्न प्रकार के मल्टीमीडियाज़ के माध्यम से सरकार को अवगत करवाने की यहाँ पे कोशिश भी की है। तो ये अपने पास में था न्यूज़पेपर की पेपर कटिंग। अब अपन चलते हैं इनके कुछ रियलिटीज़ के अंदर जो अभ्यर्थियों का यहाँ पे दुख जाहिर करता है। मैं बात करता हूँ उस न्यूज़ जो लाइव राजस्थान के द्वारा यहाँ पे उस अभ्यर्थी ने जिसने अपना एलडीसी भर्ती के अंदर एक सौ पचासी पद यहाँ पे बैकलॉग के रहते, तो उसने अपना दुख जाहिर किया। आप लोग मेन स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये दो हज़ार दो हज़ार तेरह के अंदर rpsc के द्वारा निकाली गई एलडीसी भर्ती की एक सौ पिचासी को लेके, हालांकि कुछ पद यहाँ पे भर लिए गए थे, लेकिन एक सौ पिचासी पद रिक्त होने के कारण इन अभ्यर्थियों का यहाँ पे कहना है कि 2018 वाली एलडीसी भर्ती जो अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा निकाली गई है उसके अंदर इनको जोड़ के और इनको भी राजकीय सेवा में सेवा करने का मौका यहाँ पे दिया जाए और जल्द ही इनकी लिस्ट भी यहाँ पे जारी की जाए। तो इस मामले को आप लोग इस समझ इस प्रकार से समझिए। मैं आपको slide point wise point discuss करता हूँ। देखिए, अगर बात करें एलडीसी भर्ती 2018 की tsp general backlog वैकेंसीज की, तो यहाँ पे एलडीसी भर्ती 2013 के अंदर यहाँ पे rpsc के द्वारा निकाली गई। हालांकि ये जो भर्तियां निकाली गई थी इनके अंदर कुछ पद यहाँ पे भर भी लिए गए थे। तो यहाँ पे जो आ, मांग है इन अभ्यर्थियों की, मांग यही है कि 2018 के अंदर जो आवंटन प्रक्रिया है, हालांकि यहाँ पे एलडीसी भर्ती की आवंटन प्रक्रिया कर ली गई है, लेकिन यहाँ पे ओनली ओबीसी जनरल के पाँच सौ सत्तासी पद और अगर बात करूँ tsp एरियाज़ के, यानी जनरल tsp एरियाज़ के जो जनरल से आते हैं उन अभ्यर्थियों की यहाँ पे मांग है कि हमारा भी उनके तर्ज पे यहाँ पे जो सीटों का आवंटन जो है वो नए सिरे से किया जाए और जो बैकलॉग वैकेंसी है वो 2000 वैकेंसी 2018 के अंदर निकली हुई भर्ती के अंदर जोड़ी जाए। जी हाँ, आप सही सुन पा रहे हैं, 2013 वाली बैकलॉग एक सौ पिचासी पदों का मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ आपके सामने। तो यहाँ पे बात करें तो एलडीसी 2013 के अंदर 302 पदों पे यहाँ पे rpsc के द्वारा नोटिफिकेशन निकाला गया था। उसके बाद में बात करें तो 2013 के अंदर tsp general की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, कुल पद की बात करें तो तीन सौ तीन सौ दो पद यहाँ पे कुल निकाले गए, जिसके अंदर से अगर बात करें तो 108 जो थे वो यहाँ पे पुरुषों के पद थे और 9 पद जो थे यहाँ पे महिलाओं के पद थे। उसके अंदर से अगर मैं बात करूं तो 117 जो पद हैं, एक सौ आप लोग मेन स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, 117 पद जो है वो चयनित कर चुके हैं, यानी उनको किसी ना किसी वे से यहाँ पे चयनित कर लिया गया है। लेकिन उसके बाद में से अगर मैं बात करूं 302 के अंदर से 117 पद यहाँ पे चयनित हो चुके हैं। तो इस प्रकार से मेरे पास में कुछ रेशियो आता है 185, यानी 185 का जो rpsc 2013 के अंदर निकाली गई भर्ती है उसके अंदर जो हिसाब है एक सौ पिचासी का, वो अभी तक राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा निकाली गई, यानी अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा निकाली गई एलडीसी भर्ती 2018 को लेके 1 मई को यहाँ पे प्रेस नोट भी रिलीज हुआ था उप सचिव शासन के द्वारा।
कि इन भर्तियों को यहाँ पे जोड़ा जाएगा और नई सूची के अनुसार इनको मेरिट बेसिस पे यहाँ पे इनको जिला आवंटित करके इनको ज्वाइनिंग भी करवाई जाएगी। लेकिन माना जा रहा है कि अभी तक इन अभ्यर्थियों को ऐसा कोई भी नोटिस या फिर ऐसा कोई भी ऑफिशियल आदेश जारी नहीं किया जो जिसके फेवर में ये लोग कहीं तक संतुष्ट हो सके। उसके बाद में बात करते हैं एलडीसी भर्ती 2018 के अंदर tsp जनरल के बैकलॉग भर्ती के अंदर जो पदों को जोड़ने का आदेश ये अभी तक इंतजार कर रहे हैं। उसके अंदर से बात करें tsp जनरल के पदों को भरने के लिए कई अभ्यर्थी तो राजकीय सेवाओं का मौका भी यहाँ पे ढूंढ रहे हैं और उनको मौका भी सरकार के द्वारा देना चाहिए। उसके बाद में बात करें कांग्रेस के पूर्व जो शासन हैं तो रघुवीर सिंह मीणा जी के द्वारा यहाँ पे अपने माननीय मुख्यमंत्री जी को यहाँ पे ज्ञापन भी दिया गया है, लेकिन अभी तक इस मामले पे किसी प्रकार की सुनवाई सरकार के द्वारा नहीं की जा रही है। मैं आशा करूंगा कि सरकार इसको, इस विवाद को सुने और सीरियस ले और हमारे जो शिक्षा मिनिस्टर जी हैं वो भी इस मामले को देखें और इन अभ्यर्थियों को भी तय सीमा पर इनको ज्वाइनिंग दी जाए और बैकलॉग पदों को यहाँ पे भर्ती 2018 के अंदर ldc की के अंदर जोड़ के इनको भी एक नया जीवन संवारने का और एक राजकीय सेवा करने का मौका यहाँ पे दिया जाए। उसके बाद बात करते हैं tsp जनरल के बैकलॉग पदों की बात करें तो 2013 के अंदर एक पद यहाँ पे रिक्त चल रहे हैं। उसके बाद बात करें इन पदों को यहाँ पे एक दो हज़ार अठारह के अंदर जोड़ने की मांग यहाँ पे इन tsp एरियाज के लिए कर, की जा रही है। अब मैं आपके सामने कुछ एविडेंस आपको दिखा देता हूँ। बैकलॉग संबंधित निम्न विवरण आपको मेन स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा होगा। तो कुछ इस प्रकार से समझे, अगर बात करें rpsc की तो rpsc के द्वारा दो हज़ार दो हज़ार तेरह के अंदर जो वैकेंसी निकाली गई थी तो यहाँ पे जो लोक सेवा आयोग के द्वारा 2017 और 18 की वार्षिक प्रतिवेदन रिपोर्ट जो है पेज नंबर 79 से 80 के अंदर वर्णित है कि लिपिक भर्ती संबंधित। देखिए पुरुषों की बात करें तो 212 यहाँ पे है और इसके बाद महिलाओं की बात करें तो 90 वैकेंसीज 302, इस प्रकार से 302 पद जो है 2013 वाली भर्ती rpsc ldc के अंदर निकाले गए थे। हालांकि यहाँ पे अगर बात करें तो इनमें से 117 वैकेंसीज जो है, 117 पोस्ट जो है वो तो भर ली गई है, लेकिन बाकी जो बची है, देखिए मैंने आपको जो समीकरण आपको बताया इस प्रकार से इस गणित को समझिए। 2013 के अंदर rpsc के द्वारा 212 पद जो थे, मैं बात कर रहा हूँ tsp जनरल एरियाज़ के लिए, जो tsp एरियाज़ में आते हैं जनरल के लिए मैं बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे 212 पद जो है पुरुषों के लिए निकाले गए थे और 90 पद जो है वो महिलाओं के लिए निकाले गए थे। इस प्रकार से आपके पास में कुछ 302 पद tsp जनरल के हो जाते हैं। उसके बाद में उन 302 पदों की अगर बात करें, सॉरी, उसके बाद उन 302 पदों की अगर बात करें तो इनके अंदर से एक सौ जो, एक सौ सत्रह पद जो है वो यहाँ पे भर लिए गए हैं, लेकिन इनके अंदर के से बाकी जो बचे हैं एक सौ पिचासी पद, उनका अभी तक राज्य सरकार के द्वारा किसी प्रकार का निर्णय अभी तक नहीं दिया गया। हालांकि एक तारीख को यहाँ पे उप शासन सचिव के द्वारा यहाँ पे प्रेस नोट भी जारी किया गया था, वो भी अपन डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं वो एक मई 2020 का दिन, जिस दिन शासक उप सचिव द्वारा जारी किया गया था बैकलॉग भर्तियों को जोड़ने का आदेश, आप लोग देख सकते हो मेन स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा।
देखिए यहाँ पे अगर बात करें तो ये प्रशासनिक सुधार एवं समन्वय विभाग के द्वारा जारी किया गया था। मैं बात करूँ 1 मई 2020 को यह जारी हुआ था। बात करें तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति एवं सहरिया जाति के बैकलॉग पदों को भरने हेतु 2018 भर्ती यानी जो अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा निकाली गई थी, रिजर्व सूची में अभ्यर्थियों को उप, उपलब्ध करवाने के बाबत में ये लेटर निकाला गया था। उसके बाद में आप लोग देख पा रहे होंगे अनुसूचित जाति की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने पास में गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए पाँच सौ छिहत्तर वैकेंसीज थी। बैकलॉग की मैं बात कर रहा हूँ। अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो तीस यहाँ पे वैकेंसीज थी। उसके बाद में अनुसूचित जनजाति की बात करें तो पाँच सौ सॉरी छः सौ अठहत्तर वैकेंसीज थी। अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो 270 वैकेंसी थी और सहरिया के लिए यहाँ पे चौंतीस वैकेंसी थी। तो ये अपने पास में बैकलॉग पदों को जोड़ने के लिए 2018 एलडीसी भर्ती में उप शासन सचिव सेक्रेटरी द्वारा यहाँ पे निकाला गया था। उसके बाद में आप लोग देख पा रहे होंगे मेन नेक्स्ट अपन चलते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कुछ इस प्रकार से आप समझ सकते हो। tsp सामान्य वर्ग की मांग जो है वो ये है कि इन पदों को 2018 भर्ती में जोड़ा जाए। यहाँ पे अभ्यर्थी की बात करें तो 1 मई को यहाँ पे शासन सचिव द्वारा पत्र जारी किया गया और ये कहा गया पत्र में जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बैकलॉग पद हैं यहाँ पे रिजर्व सूची के अभ्यर्थियों द्वारा उपलब्ध करवाने के निर्देश यहाँ पे दिए गए। उसके बाद में tsp क्षेत्र के सामान्य वर्ग के जो अभ्यर्थी जो है उनको ऐसा मौका नहीं मिला और एक सौ पिचासी पद जो है वो यहाँ पे 2018 भर्ती के पदों में जोड़ने की यहाँ पे किसी प्रकार का इनको ऑफिशियल आदेश यहाँ पे जारी नहीं किया गया। आप लोग देख पास ये देख पा रहे होंगे मेन rpsc के द्वारा 2013 के अंदर जो वैकेंसीज निकाली गई थी उसके अंदर जो tsp एरिया जनरल की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, तो उसके अंदर 302 पदों पे यहाँ पे भर्ती होनी थी। आप लोग देख सकते हो ये आपका tsp के लिए छह सौ, छह सौ तीन पद यहाँ पे निकाले गए। और इस प्रकार से यहाँ पे जन अपन अगर सामान्य की बात करें तो सामान्य आप लोग देख सकते हो 212, ये आपके 212 हो गए। उसके बाद 60 वैकेंसीज ये हो गई सामान्य महिला, और उसके बाद में विधवा की होगी 24 और आपके पास में सॉरी 6 वैकेंसीज और हो गई। तो इस प्रकार से कुल वैकेंसीज को जोड़ दिया जाए तो अपने पास में परित्यक्ता के भी हैं, यहाँ पे ध्यान रखना। कुल वैकेंसीज को जोड़ दिया जाए तो आपके पास में कुछ 302 रेशो यानी 302 पद यहाँ पे निकल के आते हैं, जिसके अंदर से 117 पद जो हैं वो भर लिए गए हैं। लेकिन यहाँ पे एक पद जो रिक्त पड़े हैं वो 2013 वाली भर्ती के बैकलॉग समझ के यहाँ पे 2018 एलडीसी भर्ती में उन बैकलॉग पदों को जोड़ा जाए और इनको इनके हक का जो मुआवजा है वो यहाँ पे दिया जाए। नेक्स्ट बात करते हैं, आपके पास में मेन स्क्रीन पे एक नोटिफिकेशन और दिख रहा होगा जो यहाँ पे रिलीज किया गया था बोर्ड के द्वारा। तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो tsp जनरल के जो है 212 मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ, tsp एरियाज के 212 और 90 और तो इस प्रकार से आपके पास में कुल वैकेंसीज हो जाती है 302 पदों का ये मामला है। बैकलॉग भर्ती को समझ के यहाँ पे एक पद जो है बैकलॉग tsp जनरल के भरने बाबत 2018 एलडीसी भर्ती में इनको जोड़ा जाए, ये इन अभ्यर्थियों की मांग है। नेक्स्ट आप अगर बात करें तो इसके कुछ एग्जांपल्स लेते हैं जो राज्य सरकार ने गलतियां की हैं, और वो गलतियां ये की है कि ऐसा नहीं है कि राज्य सरकार ने जो tsp जनरल एरियाज़ के जो पद जो हैं बैकलॉग के वो जोड़े नहीं, हालांकि जोड़े हैं। अगर 2016 के अंदर अपने पास में राजस्थान पुलिस की जो भर्ती निकाली गई थी तो इसके अंदर ये कहा जा रहा है कि 2013 के अंदर जो लिपिक भर्ती जो निकाली गई थी, राजस्थान पुलिस की बात कर रहा हूँ, 2018 की लिपिक भर्ती में जोड़ा जाना था, परंतु निम्न अधिकारियों द्वारा ऐसा नहीं किया गया। उसके उपरांत अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजातियों के बैकलॉग पदों को यहाँ पे जोड़ा गया। तो आप लोग देख सकते हो ऐसा नहीं नियम है कि अपने पास में जोड़ा नहीं जा सकता। हालांकि राजस्थान पुलिस 2016 के अंदर भर्ती जो निकाली गई थी उनके बैकलॉग पद जो है वो यहाँ पे भरे गए थे और ज, उनको जोड़ा भी यहाँ पे गया था। तो इस प्रकार से इसके एग्जाम्पल्स को अगर अपन बेस बना के अधीनस्थ बोर्ड की जो शाखा है, अधिनियम जो है, वहाँ पे भी ये चीज़ लिखी हुई है कि बैकलॉग वैकेंसीज जैसे ही निकलती हैं, जिस एरियाज में निकलती है, तो यहाँ पे ये सीधा सीधा नोटिफिकेशन में लिखा जाता है कि ये बैकलॉग भर्ती जो है वो पिछली वैकेंसीज को जोड़े जोड़ने जोड़ी जाएंगी। तो ऐसा नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है और लिखा हुआ भी जाता है। तो इस प्रकार से मैं आपसे मांग कर मैं मेरी तरफ से भी मांग करूंगा कि इन अभ्यर्थियों को जल्द से जल्द सरकार के द्वारा ये आवाज़ पहुंचाई जाए, और मैं कोशिश करूंगा कि ये वीडियोस भी आप लोग ज़्यादा ही ज़्यादा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाइयों को यहाँ पे शेयर करें, जिससे इन अभ्यर्थियों को यहाँ पे इनके हक की जो लड़ाई है वो यहाँ पे जीती जा सके और इन अभ्यर्थियों को भी तय सीमा पर इनको राजकीय सेवाओं में जाने का मौका मिले, ताकि ये लोग भी अपना फ्यूचर एक बेरोजगारी से लेके एक अधिकारी तक यहाँ पे तय कर सके। उसके बाद में मैं आपको वहाँ लेके चलता हूँ जो विभिन्न प्रकार के विधायक, अगर बात करें 20 से अधिक जो विधायक जो हैं, एमएलए जो हैं, जनप्रतिनिधि जो हैं और उसके बाद में शासन जो हैं वो यहाँ पे ज्ञापन दे चुके हैं मुख्यमंत्री जी को विभिन्न विभिन्न प्रकार के मुद्दों पे। अगर बात करें, मैं एक एग्जाम्पल्स आपके सामने लेके जा रहा हूँ। अगर बात करूँ मेन स्क्रीन की तो आप लोग देख सकते हो मेन स्क्रीन पर यहाँ पे आपके सामने आ चुका है जो विधायक जी का यहाँ पे जो ज्ञापन दिया गया था मुख्यमंत्री जी को। देखिए यहाँ पे अगर बात करें तो ये विधायक जी हैं जो इन्होंने लिखा है कि एलडीसी भर्ती 2013 में रिक्त रहे tsp general SC ST backlog के भर्ती को जोड़ने बाबत। हालांकि मैं आपको बता दूं जो 2013 के अंदर वैकेंसी निकाली गई थी बैकलॉग की, तो उसके अंदर tsp जनरल के पद जो रिक्त रह गए थे एक उनको जोड़ने बाबत ये नोटिफिकेशन जो है न्यूज़ ज्ञापन के माध्यम से मुख्यमंत्री जी को अवगत करवाया जा रहा है। हालांकि ऐसा नहीं है कि tsp एरियाज के लिए जो एससी एसटी वैकेंसी निकाली गई थी वो जोड़ी नहीं गई, हालांकि वो एससी एसटी की वैकेंसी जोड़ी गई थी। तो इनकी मांग ये है कि हमारी वैकेंसी जोड़ी क्यों नहीं जा रही, हमारे साथ में ऐसा अन्याय क्यों किया जा रहा है। तो इसको लेके यहाँ पे विभिन्न प्रकार के एमएलए जो हैं जनप्रतिनिधि के द्वारा यहाँ पे ज्ञापन दिया गया है। आप लोग दूसरा भी ज्ञापन मैं आपको दिखा सकता हूँ, ब्लॉक कांग्रेस अधिकार जो कमेटी जो है डूंगरपुर के द्वारा यहाँ पे भरत नागदा अध्यक्ष जो हैं उनके द्वारा भी यहाँ पे मुख्यमंत्री जी को अवगत करवाया गया है। और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ज्ञापन यहाँ पे दिया गया।
नेक्स्ट अगर बात करें तो गोपीचंद मीणा जी के द्वारा यहाँ पे आसपुर जो डूंगरपुर में के विधायक हैं, तो आसकरण क्षेत्र के ये विधायक हैं, तो यहाँ पे इनके द्वारा भी यहाँ पे tsp एरियाज के जो एक सौ इक्यासी, एक सौ पिचासी पद जो है 2013 वाली भर्ती के अंदर रिक्त रहे थे, उनको 2018 की जो अधीनस्थ भर्ती निकाली गई थी ldc की, उनके अंदर जोड़ने की मांग यहाँ पे की जा रही है। नेक्स्ट आप लोग देख पा रहे हो अमृत लाल मीणा जो विधायक है सलूम्बर उदयपुर में, तो इनके द्वारा भी मांग की जा रही है कि ldc के जो tsp जनरल एरियाज़ के जो पद जो है वो यहाँ पे भरे जाएँ और उनको बैकलॉग वैकेंसीज को 2018 एलडीसी भर्ती में जोड़कर इनको वापस से एक रिवाइज लिस्ट निकाली जाए। हालांकि अपने उप उप शासन सचिव जो है उन्होंने ये निकाला भी था, लेकिन इस पर किसी प्रकार का ये अनुशंसा जाहिर नहीं कर रहे। तो क्या गवर्नमेंट, क्या सरकार चाहती है इन बेरोजगार अभ्यर्थियों को? तो मैं ये आवाज़ उन तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा कि वो इस आवाज़ को भी सुने और इन बेरोजगारों का भी जीवन संवारने की अनुशंसा करें। यहाँ पे आप लोग दूसरा देख रहे होंगे रघुवीर सिंह मीणा जी के द्वारा यहाँ पे पूर्व शासन थे, उनके द्वारा भी यहाँ पे ldc 2013 के अंदर जो जनरल tsp एरियाज के लिए जो बैकलॉग भर्ती रही थी उनको जोड़ने बाबत, और आप कैलाश चंद मीणा का देख सकते हो यहाँ पे, ये आप ये विभिन्न प्रकार के आप लोग देख सकते हो। मैं आपको स्लाइड्स पे एक प्रूफ बेसिस पे मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैं इस प्रकार से मैं आशा रख सकता हूँ कि आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं कुछ जनरल डिस्कस कर लेते हैं आपके सामने। अगर मैं बात करूँ rpsc 2013 की, तो कुछ गणित इस, इस प्रकार से था। 2013 के अंदर इन्होंने 302 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी। हालांकि इसकी अगर बात करें तो 117 जो पद थे वो यहाँ पे भर लिए गए हैं, लेकिन एक सौ पिचासी पद जो है बैकलॉग के रूप में यहाँ पे रिक्त छोड़े गए थे। हालांकि सरकार का या फिर बोर्ड का ये हवाला दिया जा रहा है कि उस टाइम में जो योग्य अभ्यर्थी हैं उनको नहीं मिले थे, तो ये बैकलॉग के रूप में यहाँ पे छोड़ दी गए थे। लेकिन अब ये जो बैकलॉग वैकेंसी से अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा निकाली गई ldc 2018 के अंदर जोड़ने की मांग यहाँ पे अभ्यर्थियों द्वारा की जा रही है। मैं बात कर रहा हूँ tsp जनरल एरियाज़ के लिए। तो अब, अब चलते हैं 2018 की भर्ती के अंदर क्या है एक्चुअली रिजल्ट्स। अगर बात करें 2018 के अंदर जो ldc भर्ती rpsc के द्वारा निकाली गई थी, तो उस वहाँ पे 2018 के अंदर, सॉरी 2018 के अंदर जो अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा जो ldc भर्ती निकाली गई थी, तो यहाँ पे अगर बात करें तो tsp एरिया के जो हैं, tsp एरिया की जो जनरल की बात करें तो यहाँ पे जो पद जो है मैंने आपको बोला 302 पद यहाँ पे निकाले गए थे। उसके बाद में बात करें तो tsp SC ST की तरफ मैं आपको लेके चलता हूँ, बात कर रहा हूँ 2018 की, सॉरी 2000, मैंने आपके 2013 की बात की थी। अब मैं बात कर रहा हूँ 2018 के अंदर जो इनके पद निकाले गए थे 621 पद यहाँ पे निकाले गए थे। और अगर मैं बात करूँ tsp एरियाज़ की, सॉरी, सॉरी एक बार वापस रिवाइज करता हूँ। आपके पास में 2018 के अंदर जो tsp जनरल की जो वैकेंसीज निकाली गई थी जनरल की, तो ये अपने पास में 2018 के अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा 621 वैकेंसी निकाली गई थी। इसी प्रकार से tsp एरिया की जो एससी और एसटी वैकेंसीज थी वो 620 वैकेंसीज थी। हालांकि यहाँ पे जो बैकलॉग वैकेंसीज बची थी वो ऐड की गई हैं, लेकिन ये बोला जा रहा है अभ्यर्थी द्वारा tsp जनरल की वैकेंसीज जो 621 थी, 621 के अंदर से अगर मैं ऐड कर दूँ अगर मैं बात करूं यहाँ पे टोटल वैकेंसीज की जो 2018 के अंदर निकाली गई थी अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा, तो टोटल 1241 वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई थी। मैं बात कर रहा हूँ tsp, एससी, एसटी और जनरल की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो अपने पास में 2018 के अंदर निकाली गई थी तो 621 वैकेंसीज थी, वो tsp जनरल की थी। और उसके बाद में 620 वैकेंसी जो थी वो अपने पास में tsp, एससी, एसटी की। तो इस प्रकार से अगर मैं योग इनका करूँ तो आप लोग देख पा रहे होंगे अपने पास में योग कुछ इस प्रकार से आ जाता है कि 1241 वैकेंसी जो है 2018 के अंदर अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा एलडीसी भर्ती निकाली गई थी। तो इन अभ्यर्थियों की मांग यहाँ पे ये है कि जो tsp एरिया की tsp जो जनरल एरिया जो है उसके बाद उसके अंदर जो इनकी 621 वैकेंसी निकाली गई हैं तो उनके अंदर ही इन अभ्यर्थियों की वैकेंसी जोड़ी जाएं एक सौ पिचासी। तो इस प्रकार से डेटा कुछ आपके सामने इस प्रकार से निकल के आता है, आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे 6 और 0 8, तो इस प्रकार से अपने पास में 806 पद यहाँ पे हो जाते हैं। लेकिन इन, इन सरकार के द्वारा जो अधीनस्थ पार के द्वारा या फिर एआरडी की जो लिस्ट के अनुसार छह सौ, सॉरी 806 पद यहाँ पे नहीं दर्शाए जा रहे हैं। तो उन पदों को लेके इन अभ्यर्थियों की मांग है कि इनको जो 621 पद है उनके अंदर जो बैकलॉग एक सौ पिचासी बच्चे थे 2013 की बात कर रहा हूँ, तो वो जोड़ के यहाँ पे कुल 806 अभ्यर्थियों को सूची के अनुसार यहाँ पे उनको काउंसलिंग करवा के यहाँ पे जिला अलॉटमेंट और विभाग अलॉटमेंट यहाँ पे किया जाए। ये आप ये गणित कुल मिला के आपको समझ में आ गया होगा और मैं आशा भी करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। तो प्लीज़ लाइक करते रहिए ताकि हमें भी आपका सपोर्ट मिल सके और हम इससे बेटर आपकी आवाज़ को आगे तक पहुँचा सके। तो मैं आपसे यही कोशिश करूँगा कि आपके जो मुद्दे को है काफ़ी एक हाईलाइट किया जाए और मैं ये भी आशा करूँगा कि ये मुद्दा जो है आपको तय सीमा पे आपको भी जिला एवं विभाग अलॉटमेंट हो गए, आपको भी राजकीय सेवा करने का मौका मिल सके। तो मैं दीपक कारगवाल आपके सामने बना रहूँगा और मैं ऐसी डिस्कस आपके सामने लाता रहूँगा। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और इस प्रकार के वीडियो पाने के लिए, इस प्रकार के हक पाने के लिए हम आपके साथ में तत्पर रहेंगे। तो चलिए मैं आपको बात करता हूँ एक बार फिर, आप लोग अगर अभी तक नए हैं और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं, नहीं किया तो please subscribe and bell icons को दबाना ना भूलें। आपका सहयोगी दीपक, थैंक यू, धन्यवाद।